Hi everyone, welcome back to the channel तो अगर आपके पास एक यार्टेल सीम है आप अपने 4G हैंड सेट पर यार्टेल सीम यूज़ कर रहे हो और आपका इंटरनेट बहुत ज्यादा दिक्कत देता है तो क्रिपिया करके आप इस वीडियो को बिना स्किप करें यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ के कैसे आप आपने 4G हैंड सेट में यार्टेल सीम का इस्तेमाल करके 5G जैसा इंटरनेट स्पीड निकाल सकते हो तो इस वीडियो को बिना स्किप करें यार्टेल सीम करें के आजाएगा फस्ट ओप आप देखें तो नेम का उप्शन तो यहाँ पर क्लिक किजिए क्लिक करते ही जिसी मैं लिक रहा हूँ सेम टू सेम आपको यहाँ पर लिखना होगा तो फस्ट ओव और आपको यहाँ पर S केविटेल में P small letter में, double E, D small letter में, और साथ ही B capital में, और T small letter में, Speedboard X साथ होगा, और S B capital में होगा, बाद में X space लगा दना है, और यहाँ पर 2023 लिख दना है, यह लिखने के बाद OK कर दना है, सेगेंड नोबर पर आपको दिख जाएगा, APN का option, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए, सबसे पहले आपको यहाँ पर small letter में, A, I, R, T, E, L लिख देना है, उसके साथ ही आपको 5G small letter में लिख देना है, यह लिखने के बाद OK कर दीजिए, OK करने के बाद proxy note से, port note से टेहने दना है, username पर आना है, आने के बाद यहाँ पर आपको लिखना होगा, S, B, small letter में, at the rate लगा देना है, साथ ही, और यहाँ पर आपको 5G जो है, वो small letter में होगा, एक साथ सारा होगा, बाद में OK कर देना है, OK करने के बाद नीचे की तुरह आना है, आपको यहाँ पर दिख जाएगा, server का option, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए, क्लिक करने के बाद, यहाँ पर आपको www.google.com, यहाँ पर सुभी small letter में होगा, और यहाँ पर यह लिखने के बाद OK कर देना है, OK करने के बाद, आपको नीचे की तुरह आना है, आपको कॉमा लगा देना है, और यहाँ पर लिखना है small letter में, SUP, L, O, R, E, कॉमा लगा देना है, देन उसके बाद H, I, P, R, I, लिख देना है, और फिर से आपको कॉमा लगा देना है, और यहाँ पर आपको CBS लिख देना है, फिर से कोमा लगा देना है F और T A लिख देना है देन यह हमारा complete हो जाएगा सो भी small letter में होगा आप द्यान से दिखिए बाद में आपने phone पर लिखे ठीके तो यहाँ पर यह लिखने का बाद OK कर देना है OK करने के बाद आपको यहाँ पर दिख जाएगा APN protocol का option तो यहाँ पर क्लिक कीजिए IPB4 slash IPB6 select कीजिए APN roaming protocol same select करना होगा आपको IPB4 slash IPB6 Then हमारा most important setting आता है VRR का तो इसके उपर टेप कीजिए टेप करने के बाद सबसे पहले आपको unspecified को anti कर देना है और यहाँ पर LTE से लेगे जितने भी server आपने mobile पर है 120 को select कर देना है और select करने के बाद OK कर देना है अगर save नहीं हो रहा है तो आप एक काम किजिए सिर्फ LTE को select कर दीजिए बाकि 120 को anti कर दीजिए otherwise अगर मान रहा है तो अच्छे बाते नहीं मान रहा है तो LTE select करके OK करके save कर दीजिए तो यहाँ पर मैं OK कर देता हूँ और more के option पर tap करके यहाँ पर save कर दूँगा save करते हैं आप देख से तो हमारे जो new API यह वो बनके ready हो चुका है तो यहाँ पर click करना है click करने के बाद यहाँ से निकल जाना है आपने phone को एक बार reboot करना है और बाद में आप अपने phone को on करके internet on करके देखिए कितना ज़दा speed increase हुआ है उम्मीद करता हूँ guys इस वीडियो को देखने के बाद आपका internet increase हुआ होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like करिया और चैनल पर new आया हो तो please यार वीडियो को एक like करके चैनल को भी subscribe कर लेना क्योंकि इसी related informative वीडियो आपको इस चैनल पर मिलता रहेगा तो चलिए मिलते आप से next वीडियो में तौप तो के लिए जादो दीजिए बाबाई